Hey everyone, welcome back to my channel. Students, हमने पिछली जो वीडियो थी और पिछला जो था उसमें हमने एक दूसरा टॉपिक डिस्कस किया था जिसका नाम था importance of small scale industry और you can say advantage of small scale industry. आज के टाइम आज हम देखने वाले हैं चैलेंजेस, यानी कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ में क्या-क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं टूवर्ड्स द बिजनेस, ठीक है। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले I am requesting you to all, please subscribe my channel and go on my channel, check out the videos and then subscribe. Okay, so basically challenges का मतलब होता है कि सपो-, सपोज कोई भी इंडस्ट्री जब चालू ही आ-, की जाती है तो उसमें कुछ मेजर डिफ़िकल्टीज आती है, कुछ प्रॉब्लम्स आते हैं या कुछ एडवर्स सिचुएशन आती है, उसका इफेक्ट आता है। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चैलेंजेस में सबसे पहला है जो ओल्ड मेथड ऑफ प्रोडक्शन। जैसे कुछ, अ, मतलब कमोडिटी ऐसी है या कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं जो अभी भी, अ, मतलब, अ, न्यू टेक्नोलॉजी का, अ, यूज़ करने की बजाय आउटडेटेड टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं, जिससे क्या हो जा-, होता है ना, उनके पहले तो जो उनकी क्वालिटी, जो गुड्स की क्वालिटी वो काफ़ी लो ग्रेड होती है, टेक्निकल भी लो ग्रेड होता है, एज वेल एज जो रिजल्ट आता है, जिसकी जो प्रोडक्टिविटी होती है वो भी काफ़ी लो होती है, है ना, यानी कि लो इन द सेंस कि पुअर होती है। तो इसीलिए जो है हर एक स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में जो है ये प्रॉब्लम्स फेस करती होती है, जो, जो कि जिसका नाम है old method of production. So generally small scale industry use outdated technology, इसकी वजह से यहाँ पे प्रॉब्लम आता है, यानी कि पु-, पुराना मेथड यूज़ करना। जैसे फॉर एग्जांपल जहाँ पे चीज़ें मशीन से हो रही है आज के टाइम में, but still people are using only labour productive चीज़ें, यानी कि लेबर बेस्ड चीज़ें बनाए जा रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, जहाँ पे एक मशीन एक टाइम में 10 प्रोडक्ट को बनाती है, वहाँ पे लेबर जो है वो एक टाइम पे खाली 2 से 3 प्रोडक्ट बनाएंगे, तो कहीं ना कहीं ये लॉस बेयर होता है। नेक्स्ट आता है इनएडिक्वेट फाइनेंस। उनके पास फाइनेंस भी नहीं होता, यानी कि पैसा, जैसे इस साल तो अच्छा बिजनेस चल गया या चल, अगर नहीं चल गया तो कोई प्रॉब्लम आ गई तो नेक्स्ट ईयर फिर कैसे उसको फिर से स्टार्टअप किया जाएगा, वहाँ पे उसके लिए फंड कहाँ से आएगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पे प्रॉब्लम करती है। So non availability of inadequate finance is a serious problem face by a small scale industry की सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम फेस होती है। And generally small scale industry begin with a small capital, और ये जो इंडस्ट्री है वो छोटे कैप, थोड़े कैपिटल से ही स्टार्ट की जाती है। So many of unit in the small scale, small industry sector raise fund from capital market. ज़्यादातर ये लोग कहाँ से पैसा अ, अ, रेज करते हैं, कैपिटल मार्केट से। आप जाके मेरे चैनल पे देख सकते हो, मैंने कैपिटल मार्केट का, मार्केट का एक अलग से वीडियो डाला हुआ है, वहाँ पे आपको चीज़ें ज़्यादा क्लियर होगी, ठीक है। सो नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट प्रॉब्लम है प्रॉब्लम ऑफ रॉ मटेरियल। जैसे अभी कोई कमोडिटी ऐसे, जैसे कोई आपको अगर पता होगा, कोयर वो होता है जैसे नारियल का जो पेड़ होता है, सॉरी नारियल जो फल होता है, उसके ऊपर जो, अ, ब्राउन कलर के जो रेशे होते हैं उसको कोयर कहा जाता है। उसके हेल्प से काफ़ी चीज़ें बनती हैं। तो अगर कोयर ही नहीं मिलेगा तो वो जो भी कमोडिटी उससे बनी जा, बनाई जा रही है, गुड्स बनाए जा रहे हैं, तो उसके लिए तो प्रॉब्लम होगा। तो जब रॉ मटेरियल का, जो रॉ मटेरियल बेस्ड इंडस्ट्री है वहाँ पे ये प्रॉब्लम होती है। So another major problem of small scale industries and inadequate supply of raw material. So due to small scale industry have compromised the quantity and quality of raw material, so pay more price to the quality of raw material. Just क्योंकि देखो अगर इंडस्ट्री जो है वो अगर रॉ मटेरियल बेस्ड होगी तो ऑब्वियस सी बात है कि जो चीज़ें पूरी उस पर डिपेंडेंट होगी और उनको ज़्यादा पैसा जो है, जिनका ज़्यादा पैसा जो है स्मॉल मतलब रॉ मटेरियल में ही स्पेंड हो जाता है। नेक्स्ट आता है लेबर प्रॉब्लम। अब लेबर प्रॉब्लम यहाँ पे क्या है, जो पहली प्रॉब्लम तो ये है कि यहाँ पे वो लोग ऐसे लोग को रिक्रूट करते हैं जो या तो अनस्किल्ड होता है या सेमी स्किल्ड होता है, यानी कि थोड़ा बहुत काम आ रहा है। और दूसरा जो है यहाँ पे इनको डेली वेजेस वेजेस पे रखा जाता है, यानी कि दिन की तिहाड़ी पे रखा जाता है। This create the problem of low, low labour productivity, high absenteeism and poor commitment. देखो अब ऑब्वियस सी बात है कि अगर आप उसे कम पैसे में रखेंगे तो यहाँ पर क्या होता है, लेबर्स जो है वो समटाइम लेबर कम मिलते हैं, या कुछ लेबर्स ने प्रॉमिस तो किया कि यस मैं आऊँगा बट वो नहीं आया, या वो उसे कहीं इससे अच्छी कहीं पे पैसे मिल गए तो वो कहीं और चला गया, तो यहाँ पे पुअर जॉब कमिटमेंट भी हो जाती है। सो द, और इसका सबसे बड़ा रीज़न, रीज़न है कि जो वेजेस है वो काफ़ी कम होता है, इसीलिए लेबर को जो है वो डिससेटिस्फैक्शन फील होता है और अपने इंक्री अपने टर्नओवर को इंक्रीज़ करने के लिए they shift another, another job. और improper shift and lack of security. अब जॉब सिक्योरिटी तो जो है ना बहुत ही चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। एक इंसान वहीं पर काम करना चाहेगा जहाँ पे उसको जॉब सिक्योरिटी मिलेगी, है ना। और इंडस्ट्री में जो अनअट्रैक्टिव टैलेंट है, यानी कि लोगों को उतना मतलब फोकस नहीं मिल पाता है, तो यहाँ पे ये लेबर प्रॉब्लम आती है। तो पहले तो मैंने बताया कि ये लोग अनस्किल या सेमी स्किल को हायर करते हैं, दूसरा डेली वेजेस पे हायर करते हैं, और कभी-कभी वेजेस कम मिलने की वजह से उनकी एब्सेंटिज्म बढ़ जाती है, पूरा जॉब कमिटमेंट हो जाती है, है ना। या अपना टर्नओवर बढ़ाने के लिए वो कहीं और शिफ्ट हो जाते हैं, तो ये सारे प्रॉब्लम्स यहाँ पे अराइज होती है। सो नेक्स्ट आता है मार्केटिंग प्रॉब्लम। यस, अब मार्केटिंग प्रॉब्लम आज के टाइम में तो मार्केटिंग प्रॉब्लम काफ़ी कम हो चुकी है, क्योंकि अ, अपने गुड्स को वर्ल्ड वाइड लोग क्या कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं। अब तो इंटरनेट आ गया है तो आप इंटरनेट से भी अपनी चीज़ों को बेच सकते हो। मैंने एक, अ, यूट्यूब का चैनल देखा तो वहाँ पे वो लोग अपनी क्रिएटिविटी को यूट्यूब के माध्यम से और या फेसबुक के माध्यम से लोगों तक पहुँचा रहे थे ताकि लोग उनसे परचेस कर सके। जैसे मैंने एक और चैनल देखा था जिनका जो लोग क्या करते हैं, वो लोग मंदिर बनाते हैं, है ना, मंदिर को अलग-अलग अट्रैक्टिव मोड में बनाते हैं। तो वो लोग क्या करते हैं, अपनी क्रिएटिविटी को लोगों तक पहुंचा रहे हैं with the help of internet. So marketing is one of most important activity is as a as a generate revenue, क्योंकि मार्केटिंग की वजह से आपका प्रॉफिट जो है वो बढ़ जाता है। So effective marketing of goods required, uh, through understanding of customer needs. अब ये कैसा है, अच्छा, अगर आपको मार मतलब अच्छा प्रॉफिट या अच्छा रेवेन्यू कमाना है तो आपको कस्टमर के अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से उसे क्या चाहिए उसके हिसाब से, अगर आप अभी भी आउट आउटडेटेड चीज़ें यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम तो होने ही वाली। तो आप जितना हो सके उतना एडवांस चीज़ें यूज़ किए, कुछ क्रिएटिविटी लाइए, तो फिर कंज्यूमर जो है वो अट्रैक्ट टुवर्ड्स कमोडिटी होता है। In most cases marketing is a weakest area of small industry, so these small scale industry have depend on excessive middleman who at exploit their pay. अब जैसे अब यहाँ पे जो बीच में का इंटरमीडिएटर होता है ना, वो क्या करता है, वो प्रॉफिट को जो है कम कर जाता है। और दूसरी चीज़ ये भी हो जाती है कि वो जो मेन मैन होता है, मेन होता है प्रोड्यूसर जिसको कहते हैं, उनको एक्सप्लॉइट भी करता है इन टर्म्स ऑफ क्या करता है, लो प्राइस पे करता है या डिले करता है पेमेंट में। तो ये सारी चीज़ें होती है only due to marketing problem, ठीक है। और मार्केटिंग, डायरेक्ट मार्केटिंग से थोड़ी फिजिबल नहीं होता क्योंकि कंज्यूमर तक नहीं पहुंच पाता, बहुत सारी चीज़ चीज़ें होती हैं यहाँ पे। सो सिक्स्थ वन है प्रॉब्लम ऑफ ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट की भी प्रॉब्लम होती है बिकॉज आप अगर सिंपल सी बात है, अगर आप अपने कमोडिटी को दूसरे स्टेट में भेजेंगे तो आपको प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा। So it is necessary for small scale industry to spend transportation of raw material and finish goods. Due to lack of transport facility it is difficult to transfer raw material. देखो एक चीज़ ये भी है कि सपोज़ कोई स्टेट में रॉ मटेरियल बहुत कम मिल रहा है और दूसरे स्टेट से आपको रॉ मटेरियल लाना है और आपके पास उतनी आउटडेटेड टेक्नोलॉजी नहीं है, आइदर आप रॉ मटेरियल अपने जगह दूसरे स्टेट को बेच रहे हैं जहाँ पे फिनिश गुड फिनिश गुड्स तक पहुँचाने के लिए उनके पास एडवांस टेक्नोलॉजी है ना, तो वहाँ पे भी ट्रांसपोर्ट नहीं मिल पाता है, तो इसकी वजह से ट्रांसपोर्ट की प्रॉब्लम यहाँ पे अराइज होती है। नेक्स्ट आता है सिकनेस। अब इस सिकनेस का मतलब यहाँ पे ये बीमार होना नहीं हुआ, सिकनेस का मतलब होता है बिजनेस के प्रॉफिट एंड लॉस हो सकते हैं, या प्रॉफिट में जब ज़्यादा लॉस होता है या कंपनी लॉस में आती है उसको सिक कंपनी कहा जाता है। So prevailing of sick in small scale industry has has become a point of worry both of, अब इसमें कौन कौन से प्रॉब्लम्स आती है, policy maker of and entrepreneur. So the cause of sickness is both internal भी होती है एक्सटर्नल भी होती है। अगर जब इंटरनल की बात करते हैं तो ये क्या क्या इंक्लूड होता है, एक तो skill and trained labour, lack of managerial and marketing skill. और अगर एक्सटर्नल की बात करते हैं तो problem of delaying payment, shortage of working capital, inadequate loans and lack of demand for their product as well. Suppose handlooms product के लिए हमारा देश बहुत फेमस है, बट स्टिल अगर इसकी डिमांड कम हो जाए, बाहर देश के लोग ना परचेस करें, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डिमांड फॉर दैट प्रोडक्ट वो कम हो जाएगा और प्रॉफिट भी एज यूजुअल कम हो जाएगी। So next is power shortage and irregular supply. अब यहाँ पे देखो जो मतलब थोड़े से सिटी से बाहर एरिया है, अगर सपोज उन्होंने ये प्लान किया कि सिटी से बाहर जाके हम लोग क्या करेंगे, अपना बिजनेस स्टार्टअप करेंगे। लेकिन सिटी से बाहर जाने के बाद सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आ रही है वो इलेक्ट्रिसिटी की आ रही है, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी प्रॉपर टाइम पर रहती ही नहीं है और उनको उनका काम प्रॉपर हो नहीं पाता है। So higher cost of power acquisition, load shedding, frequent power cuts, irregular supply and power of power, voltage fluctuation, rising charge badly affect the productivity. अब यहाँ पे जैसे गांव में क्या होता है, वोल्टेज लगाया जाता है जिससे पता चलता है कि लाइट ज़्यादा हो गई है, कम हो गई है। तो यूजुअली ऐसे एरियाज़ में इलेक्ट्रिसिटी का एक तो सप्लाई इरेगुलर होता है या कभी भी कट जाता है या वोल्टेज का फ्लक्चुएशन होता है। तो यहाँ पे या लाइट कभी अचानक से बढ़ गई, सारे मशीन से जल गए, तो ये सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पे होती है। So the last one is global competition. देखो ग्लोबल कंपटीशन, अगर आपको आपकी कमोडिटी को एक आइडेंटिटी दिलवानी है तो ग्लोबल कंपटीशन से ही वो क्या हो सकती है, पॉसिबल हो सकती है। So apart from the problem state above, small business are facing problem of context of liberalisation, privatisation and globalisation. इसको एलपीजी पॉलिसी कहा जाता है, जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी के अकॉर्डिंग आई हुई थी, जिससे आप अक्रॉस द वर्ल्ड क्या कर सकते हो, अपने गुड्स या सर्विसेज को क्या कर सकते हो, बेच सकते हो और गुड्स को खरीद भी सकते हो एक स्टेट से दूसरे state, within the country and outside the country as well. ठीक है, तो यहाँ पे हमारा चैलेंजेस ख़त्म होता है। तो ये सारे चैलेंजेस आते हैं यहाँ पे। सबसे पहला चैलेंजेस हमने क्या क्या देखा, क्या देखा था? फर्स्ट चैलेंज वो आउटडेटेड टेक प्रोडक्शन देख, देखा था हमने। सेकंड देखा था inadequate finance, third problem of raw material, then fourth था labour problem, then marketing problem, then problem of transport, sickness, power shortage and irregular supply, then global competition. तो यहाँ पे हम लोग टॉपिक को फिनिश करते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much everyone, and yes, do not forget to like and subscribe my channel. Thank you.